The next है कि चितवन पार्क भारत के किस पड़ोसी देश में स्थित है, यह आप लोगों को बताना है। चितवन पार्क के बारे में काफी आपके अलग-अलग पेपर में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जो कि हमारे भारत के किस राज्य से सीमा साझा करता है यह भी आपको बताना है। जल्दी से आंसर करके बताएंगे आप लोग क्या हमारा आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए जल्दी से, यदि हम चितवन पार्क की बात करते हैं तो यह है किस राज्य, सॉरी किस भारत के पड़ोसी देश में यह स्थित है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा। बिल्कुल सही, क्या हो जाएगा? नेपाल। बिल्कुल सही, क्या हो जाएगा? नेपाल। ठीक है, जो कि बिहार से भी कुछ अपनी सीमा को यहाँ पर साझा करता है। यदि मैं इसके एरिया की बात करूं तो 923 किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में यह फैला हुआ है एंड 923 किलोमीटर स्क्वायर का इसका एरिया है। 1973 में इसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था और यह नेपाल से विश्व धरोहर स्थल में भी शामिल है नेपाल की ओर से, जिसे कि 1984 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था नेपाल देश की ओर से। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा, यह अपना आंसर रहेगा। अच्छा एक चीज और याद रखिएगा, यह नेपाल देश का पहला नेशनल पार्क है, नेपाल का यह पहला नेशनल पार्क है। तो कभी भी पूछा जाए आपसे कि नेपाल देश का सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है, तो क्या हो जाएगा? चितवन पार्क। Then अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। एक तरफ आपको राज्यों के बारे में दिया गया है और दूसरी तरफ आपको यहाँ की लोकसभा की सीटों के बारे में दिया गया है, यह आपको बताना है। अच्छा एक चीज और बताइएगा कि मैक्सिमम लोकसभा की सीटें, लोकसभा की सीटें किस राज्य में है, ये वाले क्वेश्चन का आंसर भी आप कीजिएगा। चलिए बताएंगे जल्दी से क्या यहाँ पे हमारा सही आंसर यहाँ पे रहेगा। कोई एक है जो कि आपको यहाँ पर गलत दिया हुआ है और वही आपको ढूंढना है। बिल्कुल बिल्कुल, देखो आपका जो जनरल अवेयरनेस का जो पोर्शन है ना, वह आपका स्टैटिक जीके वाले में ही यहाँ पर आ जाता है। चलिए बताएंगे जल्दी से क्या भाई यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा, जल्दी से क्या अपना आंसर रहेगा यह आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिए फटाफट से जल्दी से, क्या अपना आंसर हमारा रहेगा। बिल्कुल सही है, कुछ बच्चों का आंसर सही आ रहा है। आपको पता है ग्रुप डी के अंदर ना आप लोगों के पूछे तो जाते हैं जनरल फैक्ट ही, लेकिन उन जनरल फैक्ट में कुछ ऐसी चीजें आप लोगों से जनरली पूछी जाती हैं जो हम लोग इजीली याद नहीं करते हैं, जैसे कि लोकसभा हुआ, राज्यसभा हुआ, और इनमें से जो स्टेट आपके न्यूज में रहे हैं ज्यादातर उनके बारे में आपसे पूछा जाता है। खैर यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश इसमें गलत दिया हुआ, ओके देखते हैं जरा। बिहार की बात करते हैं तो यहाँ पे 40 लोकसभा की सीटें हैं, बिल्कुल सही है। पश्चिम बंगाल की बात करते हैं, यहाँ पे 42 लोकसभा की सीटें हैं, ये भी सही है। मध्य प्रदेश की बात करते हैं, इन्होंने कहा है कि 39 मध्य प्रदेश की सीटें हैं, बट यदि हम मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश में लोकसभा की 29 सीट्स हैं, ना कि 39 है।
तो ये वाला गलत है। तमिलनाडु की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 25, जो कि इन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है, क्या हो जाएगा यहाँ पे 25। ठीक है, अब जो मैंने आप लोगों से पूछा है जल्दी से मुझे उसके बारे में बताएंगे क्या अपना भाई यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा फटाफट से। सबसे ज्यादा अगर मैं बात करूं कि किस राज्य में है तो यह आपको बताना है कि सबसे ज्यादा जो कि लोकसभा की सीटें हैं किस राज्य में है और कितनी यहाँ पर लोकसभा की सीटें हैं, यह भी आपको बताना है। फटाफट से आंसर करके मुझे बताएंगे। चलिए जल्दी से क्या हो जाएगा यहाँ पे। अच्छा एक चीज और देखना, इसमें ना आपका ये भी गलत दिया हुआ है। तमिलनाडु की बात करते हैं तो तमिलनाडु में 39 सीट्स हैं लोकसभा की। इसमें आपके दो यहाँ पे हमें ऑप्शन गलत दिए हुए हैं, एक तो मध्य प्रदेश वाला जिसमें कि 29 होगा और एक तमिलनाडु वाला जिसमें कि 39 होगा। तमिलनाडु में 39 लोकसभा की सीटें हैं। चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ पे 80 सीटें हैं। ठीक है, इसमें ना आपको दो गलत दिए हुए हैं, यहाँ पे 29 होगा और यहाँ पे 39। सो ये क्वेश्चन में शायद थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है। तो मध्य प्रदेश में 29 और तमिलनाडु में क्या हो जाएगा 39। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग। क्या रहेगा यहाँ पे अगला क्वेश्चन हमारा कि निम्न में से कौन सी एक नवरत्न कंपनी है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिए, आंसर कीजिएगा। चलिए हाँ, तमिलनाडु में तमिलनाडु में 39 है, मध्य प्रदेश में 29 है, बिहार में 40 है। ठीक है, चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा यहाँ पे कि गेल इंडिया लिमिटेड यहाँ पे दिया गया है आपको, इसकी बात करते हैं, यह भी महारत्न कंपनी है। ठीक है, कोल की बात करते हैं, महारत्न कंपनी है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी कि HPCL की बात करते हैं तो यह भी महारत्न कंपनी है। कौन सी नहीं है महारत्न कंपनी, कौन सी नहीं है महारत्न कंपनी? ऑयल इंडिया लिमिटेड, जो कि आपका डी ऑप्शन में यहाँ पर दिया गया है। विनोद, चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका डी ऑप्शन जो कि है वह क्या हो जाएगा हमारा यहाँ पर गलत अपना रहेगा। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे, जल्दी से बताएंगे क्या भाई हमारा यहाँ पे अपना आंसर रहेगा फटाफट से क्वेश्चन में। द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा, फटाफट से बताएंगे। कोल जो कि है वह भारत की महारत्न कंपनी में आती है, ठीक है, कोल भी है, एचपीसीएल भी भारत की महारत्न कंपनी के अंदर आती है, और जो कि हमारा टॉप पर दिया गया था कौन सा, गेल, ये भी भारत की महारत्न कंपनी है। महारत्न कंपनी के बारे में थोड़ा सा याद कर लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। श्वेत क्रांति की बात करते हैं तो इसे इसे व्हाइट फ्लड के नाम से भी जाना जाता है, जो कि आपका किससे संबंधित है, दुग्ध क्रांति से संबंधित है, और इसके जनक जाने जाते हैं वर्गीस कुरियन।
वर्गीस कुरियन इसके जनक जाने जाते हैं। चलिए ये वाला बिल्कुल सही है। सुनहरा क्रांति यानी कि सुनहरी क्रांति की बात करते हैं, यह है जूट, क्या हो जाएगा? जूट। यह आपका गोल्डन फाइबर आएगा, गोल्डन फाइबर क्या जाएगा? Golden fibre, golden fibre, golden fibre revolution की बात करते हैं तो यह आपकी संबंधित है जूट से। गोल्डन रिवॉल्यूशन की बात करेंगे तो गोल्डन रिवॉल्यूशन आपकी शहद से संबंधित है, किससे? शहद से। The next है ग्रे रिवॉल्यूशन की बात करते हैं तो ग्रे रिवॉल्यूशन यह आपका उर्वरक से संबंधित है, ठीक है। हम मत्स्य खेती की बात करते हैं, मतलब कि मत्स्य जो कि मछलियों का पालन करते हैं, इसकी बात करते हैं तो यह आपकी नीली क्रांति इससे संबंधित है, ठीक है। और हरित सोने क्रांति की बात करते हैं तो यह बांस उत्पादन से संबंधित है। एक बार जरा देख लेना यहाँ पर, यदि आपसे गोल्डन रिवॉल्यूशन के बारे में पूछा जाए तो आप आंसर करेंगे कि यह हनी यानी कि शहद के उत्पादन से यह संबंधित है, ठीक है। और अगर आपसे गोल्डन, गोल्डन फाइबर की बात की जाए, ठीक है, रिवॉल्यूशन की बात की जाए तो यह है आपके जूट के उत्पादन से संबंधित, ठीक है। ब्लू रिवॉल्यूशन की बात की जाएगी तो ब्लू रिवॉल्यूशन आपके मत्स्य यानी कि मछली के उत्पादन से संबंधित है। और यहाँ पर जो कि आपको ग्रे रिवॉल्यूशन दिया गया था, ग्रे रिवॉल्यूशन यह फर्टिलाइजर यानी कि उर्वरक से संबंधित है, ठीक है। तो ये कुछ कलर के अनुसार इन क्रांतियों के बारे में आप लोग याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। The next कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। चलिए आंसर कीजिएगा। हाँ बिल्कुल, पीली क्रांति की बात करते हैं तो यह आपकी तिलहन से संबंधित है, ठीक है, ऑयल शीट। और गोल्ड रिवॉल्यूशन की बात करते हैं, बिल्कुल आपका क्या हो जाएगा, पोटैटो यानी कि आलू से संबंधित है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। इनमें से कौन सा सुमेलित नहीं है यह आपको बताना है। यहाँ पे आपको कुछ घाटियों के नाम दिए गए हैं और उनके सामने आपको कि वह किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में है उनके नाम आपको दिए गए हैं। देखते हैं जरा, सुरु घाटी की बात करते हैं तो यह कहाँ पर है, लद्दाख में है। सौर घाटी की बात करते हैं तो ये कहाँ पर है, उत्तराखंड में है। पार्वती घाटी की बात करते हैं तो कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है। नेलांग घाटी की बात करते हैं तो यह उत्तराखंड में है। कहाँ पर है, यह उत्तराखंड में है, ना कि यह सिक्किम राज्य में है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन, ठीक है। नेलांग घाटी की बात की जाए तो कहाँ पर है, यह उत्तराखंड में है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग। The next यहाँ पर एक तरफ यहाँ पे आपको सुमेलित नहीं है वह आपको ढूंढना है, जिसमें कि आपको एक तरफ राज्यों के नाम और दूसरी तरफ आपको इनके मुख्यमंत्रियों के नाम दिए गए हैं और आपको बताना है कि भाई इनमें से कौन सा यहाँ पर सही नहीं है, ठीक है। आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा यहाँ पर सही नहीं है।
पंजाब राज्य की बात करते हैं तो यहाँ के जो कि वर्तमान समय में मुख्यमंत्री हैं वह कौन है? भगवंत मान, बिल्कुल सही बात है। झारखंड की बात करते हैं, झारखंड राज्य के वर्तमान समय में के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन है, यह भी सही है। हरियाणा राज्य की बात करते हैं तो कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और यदि हम कर्नाटक की बात करते हैं तो कौन है? यह है बसवराज बोम्मई। बसवराज बोम्मई जो कि है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। पिनरई विजयन की बात करते हैं, ये कहाँ के हैं? ये है केरल राज्य के। क्या हो जाएगा? केरल राज्य के। तो क्या होगा कि भाई डी इन्होंने यहाँ पर हमें गलत दिया हुआ है जो कि सही तरह से मेल नहीं खाता। तो क्या हो जाएगा कि डी ऑप्शन इन्होंने हमें यहाँ पर गलत दिया हुआ है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं कि वर्तमान समय में नागरिक विमानन मंत्रालय कौन संभाल रहे हैं, यह आपको बताना है। यानी कि सिविल एविएशन मिनिस्ट्री को कौन यहाँ पर वर्तमान समय में संभाल रहे हैं, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा। चलिए बताएंगे। यदि हम धर्मेंद्र प्रधान की बात करते हैं तो यह हमारे एजुकेशन यानी कि शिक्षा मंत्री हैं, ठीक है। इसके साथ ही हम लोग बात करते हैं नारायण तातू राणे की, तो यह है एमएसएमई यानी कि यानी कि माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्रेन्योरशिप का जो कि मंत्रालय है, इसे यह संभाल रहे हैं, ठीक है। इसके साथ ही हम लोग बात करते हैं ज्योतिरादित्य एम सिंधिया की, तो यह हमारे सिविल एविएशन मिनिस्ट्री को संभाल रहे हैं। तो क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन ये हमारा सही आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग। यहाँ पे बताएंगे आप लोग कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का न्यूनतम जनघनत्व वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा रहा, ये आपको बताना है। केंद्र शासित प्रदेश, यदि मैं राज्यों की बात करूं, राज्यों में देखूं तो कौन सा रहा है सबसे कम घनत्व वाला? यह रहा है अरुणाचल प्रदेश। कौन सा रहा है सबसे कम घनत्व वाला? रहा है अरुणाचल प्रदेश, जहां का जो कि घनत्व है वह कितना देखा गया था? सत्रह। एक किलोमीटर स्क्वायर में सिर्फ सत्रह लोग यहाँ पे निवास करते हैं। और सबसे ज्यादा घनत्व की बात की जाए तो बिहार राज्य रहा है, जहां पे कि एक हजार एक सौ छह लोग एक किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में निवास करते हैं। और यदि हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो यदि हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो क्या रहेगा यहाँ पर? केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है, चंडीगढ़ है, अंडमान निकोबार है। क्या हो जाएगा यहाँ पर? अंडमान निकोबार, जहां पे कि एक किलोमीटर स्क्वायर में यहाँ पर छियालीस लोग निवास करते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा थर्ड ऑप्शन जो कि है यह अपना सही आंसर हमारा रहेगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। कोंगाली बिहू त्योहार किस माह में मनाया जाता है, ये आपको बताना है। देखो एक तो मोटा मोटा याद रखना कि जैसे ही आप लोगों से बिहू डांस फॉर्म या फिर बिहू आपसे फेस्टिवल के बारे में पूछा जाएगा, आप सीधा आंसर करेंगे असम राज्य, ठीक है। अब बिहू जो त्योहार है यह एक वर्ष में तीन बार मनाया जाता है अलग-अलग महीने में।
कितनी बार? तीन बार यह मनाया जाता है, जो कि अलग अलग माह में यह मनाया जाता है, ठीक है, अलग अलग माह में यह मनाया जाता है। अब बताना है आप लोगों को कि कैसे क्या रहेगा यहाँ पर। चलिए, यदि मैं अप्रैल की बात करती हूं तो भोगा या फिर रोगाली, ठीक है, रोंगाली या फिर इसे जाना जाता है क्या, भोगा, भोगाल त्योहार, भोगाल बिहू के रूप में इसको जाना जाता है, ठीक है। वहीं हम लोग जनवरी की बात करते हैं, असम राज्य मना, मह, महीने के बारे में आपसे पूछा गया है, आपको महीने के बारे में बताना है। जनवरी की बात करते हैं तो भोगा या फिर भोगाली, ठीक है, भोगा या फिर भोगाली बिहू, भोगाली बिहू के रूप में यह मनाया जाता है, ठीक है। और कोंगाली की बात करते हैं तो यह अक्टूबर के माह में मनाया जाता है। याद रखना, बिहू जो नृत्य है यह एक वर्ष में तीन बार मनाया जाता है, जो कि अलग-अलग महीने में मनाया जाता है। बिहू जो है वह अप्रैल में तो रोंगाली के रूप में मनाया जाता है, जनवरी में यह भोंगाली के रूप में यहाँ पर मनाया जाता है और अक्टूबर में यह कोंगाली के नाम से मनाया जाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, अक्टूबर माह हमारा आंसर रहेगा। महीनों के बारे में भी याद रखिएगा, अप्रैल, जनवरी और अक्टूबर, तीन, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं कि निम्न में से कौन सितार से संबंधित व्यक्ति है, यह आपको बताना है। जो कि चार व्यक्तियों के नाम आपको यहाँ पर दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कौन से व्यक्ति हैं जो कि सितार से संबंधित है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा जल्दी से भाई, क्या अपना आंसर यहाँ पे हमारा रहेगा, बताएंगे। देखो, यदि हम शिव कुमार शर्मा की बात करते हैं तो इनके बारे में जस्ट हम लोगों ने भी देखा ही था, कल भी क्वेश्चन किया था कि यह सरोद वादक है, ठीक है। और यदि हम अली अकबर खान की बात करते हैं तो यह किससे बिलोंग करते हैं, यह भी यहाँ पर आपका सरोद से बिलोंग करते हैं, सॉरी संतूर से, संतूर से बिलोंग करते हैं और यह बिलोंग करते हैं सरोद से, किससे, सरोद वादक के रूप में जाने जाते हैं। अब आपके पास ऑप्शन है सज्जाद हुसैन और यहाँ पर विलायत खान। बताएंगे जल्दी से कि कौन सा यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा। सज्जाद हुसैन की बात करते हैं तो यह सुरबहार से बिलोंग करते हैं और विलायत खान जो कि हैं यह बिलोंग करते हैं सितार वादक के रूप में, हाल ही में डेथ हुई है, बिल्कुल सही। क्या हो जाएगा, विलायत खान की बात करते हैं तो यह सितार वादक के रूप में जाने जाते हैं। साथ ही पंडित रविशंकर के बारे में भी याद रखिएगा, यह भी सितार वादक है, ठीक है, यह भी सितार वादक है, याद रखिएगा, ठीक है, पंडित रविशंकर। क्लियर है, क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा जो कि आंसर है वह अपना फोर्थ ऑप्शन रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। देन नेक्स्ट कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। एक तरफ आप लोगों को कुछ लोक नृत्यों के बारे में दिया गया है और उनके सामने आपको राज्यों के बारे में दिया गया है, जिसमें कि कोई एक है जो कि जो कि सही तरह से सुमेलित नहीं है। जल्दी आंसर करना अच्छी बात है, लेकिन इतना भी जल्दी नहीं कि आप लोग गलत आंसर चूज करें। चलिए बताएंगे जल्दी से यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा आंसर। तो विदेशिया की बात करते हैं, विदेशिया विदेशिया लोक नृत्य की बात करते हैं तो यह बिहार राज्य से संबंधित है, बिल्कुल सही। यहाँ पर जट जटिन नृत्य भी होता है, है ना, कहाँ पर? बिहार राज्य में। फाग की बात कर लेते हैं, फाग कहाँ पर होता है? फाग, फाग की बात करते हैं तो फाग होता है हरियाणा राज्य में, ठीक है, कहाँ पर होता है? हरियाणा राज्य में होता है। और साथ ही यहाँ पर एक सांग नृत्य भी होता है, कहाँ पर? हरियाणा राज्य में। तो ये वाला गलत है, ना कि यह हिमाचल प्रदेश में होता है। हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ पर धमाल होता है और यहाँ पर नाती नृत्य होता है हिमाचल प्रदेश में। इसके साथ ही कूद दांडी नाच की बात करते हैं, ये जम्मू कश्मीर से बिलोंग है। और गगोर की बात करते हैं तो यह हरियाणा से है। जो आप लोग बोल रहे हो ना डी ऑप्शन, ठीक है, वह गणगौर है, गणगौर, ठीक है। गणगौर की बात करेंगे तो ये आपका राजस्थान से बिलोंग करता है। यहाँ पे आपको दिया गया है गगोर, गणगौर नहीं दिया गया है, गगौर दिया गया है, नए नहीं है यहाँ पर, ठीक है, सिर्फ गगौर दिया गया है। ये आपका हरियाणा राज्य में ही होता है। और गणगौर होगा तो आपका कहाँ पर होगा? राजस्थान राज्य में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। The next है हमारा कि शाहजहां क्रिकेट स्टेडियम किस देश में स्थित है, यह आप लोगों को बताना है। यह एक क्रिकेट स्टेडियम है जो कि यानी कि क्रिकेट खेलने के लिए यूज की जाती है। इसके साथ ही वर्ल्ड में अगर हम सबसे बड़ी क्रिकेट स्टेडियम की बात करें तो वो भारत में ही है, जो कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम है और अहमदाबाद में है। दूसरी सबसे बड़ी क्रिकेट स्टेडियम मेलबर्न है जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। और तीसरी सबसे बड़ी क्रिकेट स्टेडियम है मानसिंह स्टेडियम जो कि कहां पर है? जयपुर में है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा यहाँ पे। इस स्टेडियम की बात की जाए तो यह कहां पर है, बताएंगे आप लोग क्या हो जाएगा। यह कहां पर है? संयुक्त अरब अमीरात में है। तो क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं कि निम्न में से किस विश्व धरोहर स्थल को 1987 में भारत की विश्व धरोहर स्थल में शामिल नहीं किया गया था, यह आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा। वर्तमान समय में यदि हम भारत की विश्व धरोहर स्थल की बात करते हैं तो वह कितनी है? 40, 40 है। सबसे पहली बार भारत की विश्व धरोहर स्थल में 1983 में शामिल की गई थी, जो कि चार साइट को शामिल किया गया था सबसे पहली बार, ठीक है। चलिए बताएंगे जल्दी से क्या आंसर यहाँ पे हमारा रहेगा, किसको शामिल नहीं किया गया था? डी, ओके, सांची का स्तूप, बिल्कुल सही है, सांची का स्तूप। सांची के स्तूप को फिर कब शामिल किया गया था बताओगे आप लोग? इसे फिर भाई कब यहाँ पर शामिल किया गया था? वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कब शामिल किया गया था इसे? 1989 में, 1989 में इसे शामिल किया गया था। बाकी यहाँ पर पट्टदकल के स्मारक, सुंदरवन नेशनल पार्क, एलिफेंटा गुफाएं, इन सभी को 1987 में शामिल किया गया था।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। यहाँ पर अनुसंधान केंद्र के बारे में आपको दिया गया है और आप लोगों को यहाँ पे आंसर करके बताना है कि भाई कौन सा यहाँ पर सुमेलित नहीं है। ठीक है, सबसे पहले दिया गया है कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? यह कानपुर में है। चलिए क्या हो जाएगा, यह कानपुर में है, बिल्कुल सही है। द नेक्स्ट, राष्ट्रीय चीनी अनुसंधान संस्थान, इन्होंने कहा है कि यह कटक में है। केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ये तो रुड़की में ही है। राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान की बात करेंगे तो कहाँ पर है? यह है पणजी में। यदि हम राष्ट्रीय चीनी अनुसंधान संस्थान की बात करेंगे तो भाई यह कटक में नहीं है, बल्कि कहाँ पर है? कानपुर में है। ठीक है, कटक की बात करते हैं तो यहाँ पर चावल अनुसंधान संस्थान है भारत का, यहाँ पर चावल अनुसंधान संस्थान है भारत का। तो क्या हो जाएगा, सेकंड वाला यहाँ पर आपको गलत दिया गया है। ठीक है, चीनी क्या हो जाएगा, चीनी कान में डाली जाती है। ठीक है, तो चीनी का आप लोग कानपुर से रिलेट करके याद कर सकते हैं। चीनी कान में डाली नहीं जाती है, वैसे डालनी डाल करके एक्सपेरिमेंट कर मत कर लेना, तो बस ऐसे आपको याद करना है चीनी कान। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। द नेक्स्ट भाई हम लोग यहाँ पर कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। एक तरफ आप लोगों को ऑर्गेनाइजेशन के बारे में दिया गया है और उनके सामने आपको उनके मुख्यालयों के बारे में दिया गया है और यहाँ पर सुमेलित आपको ढूंढना है। इट मीन्स कौन सा यहाँ पर सही तरह से सुमेलित है यह आपको ढूंढना है। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं अंतरराष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी के बारे में। यदि हम इसकी बात करते हैं तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? अबू धाबी में है इसका मुख्यालय, अबू धाबी में। वहीं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की बात करते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है जर्मन की राजधानी बर्लिन में। ठीक है, और उत्तर अटलांटिक संधि संगठन यानी कि NATO, North Atlantic Treaty Organization की बात कर लेते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? बेल्जियम में। कहाँ पर है? बेल्जियम में है। ठीक है, एंड अगर हम यूनिवर्सल पोस्टल यूनिवर्स की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? बर्न में है। कहाँ पर है? बर्न में इसका मुख्यालय है, जो कि सिर्फ यहाँ पे आप लोगों को कौन सा आंसर सही दिया गया है? सिर्फ यहाँ पे आपको ए ऑप्शन ही सही आंसर दिया गया है। बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में, इसी की राजधानी है वो। ठीक है, तो याद रखिएगा। अच्छा ये बताइए कि बर्न किस देश की राजधानी है? बर्न किस देश की राजधानी है यह आपको बताना है। साथ ही जो कि exampur का टेलीग्राम चैनल बना हुआ है आरआरसी ग्रुप डी एग्जाम 2022 के लिए, तो उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जो कि ऑफलाइन कमेंट में पिन रहेगा। वहां पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी रिवीजन के लिए, तो वहां पर रिवीजन कर लीजिएगा आप लोग। चलिए बताएंगे जल्दी से, बर्न की अगर हम बात करते हैं तो बर्न किस देश की राजधानी है बताओगे?
बर्न किस देश की राजधानी है? बर्न स्विट्जरलैंड की राजधानी है, बिल्कुल सही। किसकी राजधानी है यह? स्विट्जरलैंड की यह राजधानी है बर्न, और जो जिनेवा है वह वहां का शहर है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। यहाँ पर आपको एक तरफ योजनाओं के बारे में दिया गया है और उसके सामने आपको राज्यों के बारे में दिया गया है, जो कि इसमें से कोई एक है जो कि सही तरह से यहाँ पर मेल नहीं खाता। देखते हैं जरा क्या हो जाएगा। मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग की बात करते हैं योजना के बारे में, तो यह राजस्थान से संबंधित है, बिल्कुल सही। मातृशक्ति उद्यमिता योजना की बात की जाए तो यह हरियाणा राज्य से संबंधित है। थैला बैंक योजना की बात की जाए तो यह आपका उत्तर प्रदेश से संबंधित है। वात्सल्य योजना की बात की जाए तो यह आपकी उत्तराखंड राज्य में चलाई गई थी, जो कि कोविड नाइनटीन के दौरान जिन बच्चों ने अपने पेरेंट्स को खो दिया, जिन बच्चों ने अपने पेरेंट्स को खो दिया उन्हें तीन हजार पर मंथ, तीन हजार उन्हें पर मंथ दी, पर मंथ उनको रुपए यहाँ पर दिए जाएंगे और उनकी 21 वर्ष तक की आयु तक उनको दिए जाएंगे, जिससे कि उनके पालन पोषण में और उनकी पढ़ाई का जो खर्चा है वह उनको मिल सके। ठीक है, यह 21 वर्ष तक की आयु को उनको वहां पर दिए जाएंगे। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन, इन्होंने हमें यहाँ पर गलत आंसर दिया हुआ था। क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि भाई सेंट जॉर्ज चैनल किन देशों को अलग करता है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा। ये क्वेश्चन मैंने कल भी आप लोगों को कराया था, अगर भाई आप लोगों को याद हो तो। याद है, कल भी बताया था मैंने इसके बारे में आप लोगों को। फ्रांस और ग्रेट ब्रिटेन की बात करते हैं तो इन्हें कौन अलग करता है? डोवर जल संधि। डोवर जल संधि, डोवर जल संधि के माध्यम से यह अलग होते हैं फ्रांस और ग्रेट ब्रिटेन। ठीक है, यूरोप और एशिया की बात करते हैं तो जिब्राल्टर संधि से यह अलग होते हैं। आयरलैंड और ग्रेट ब्रिटेन की बात करते हैं, आयरलैंड और ग्रेट ब्रिटेन बिल्कुल सही, इन्हें अलग करता है कौन? सेंट जॉर्ज चैनल इन्हें अलग करता है। और यही अगर हम आयरलैंड और स्कॉटलैंड की बात करें तो यह उत्तरी चैनल के माध्यम से अलग होते हैं, उत्तरी चैनल के माध्यम से यह अलग होते हैं। ठीक है, यहाँ पे अपना क्या आंसर सही रहेगा? थर्ड ऑप्शन हमारा सही आंसर रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। यहाँ पर एक तरफ आप लोगों को कुछ राजवंश के नाम दिए गए हैं और उनके सामने आपको उनकी राजधानियों के बारे में दिया गया है। तो आपको बताना है भाई फटाफट से यहाँ पर आंसर करके कि इनमें से कौन सा यहाँ पर सही तरह से सुमेलित नहीं है। चलिए आंसर करके बताएंगे क्या आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा, कौन सा इनमें से सही तरह से सुमेलित आपको नहीं दिया गया है। देखते हैं, लोधी वंश की बात करते हैं तो इनकी राजधानी क्या रही है? पीडीएफ नहीं मिलता, पीडीएफ अपलोड हो रही है और पीडीएफ आप लोग को डेली ही दिलाई जा रही है।
तो चेक कर लीजिएगा एक बार। पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल को अगर आपने ज्वाइन किया हुआ है, जो कि आरआरसी ग्रुप डी 2022 के एग्जाम के लिए बना हुआ है exampur का, तो वहां पे आपकी सब्जेक्ट की पीडीएफ जा रही है और मैं तो अपनी डेली पीडीएफ दे रही हूँ। कल की भी पीडीएफ उसमें जा चुकी है आप लोगों के लिए। चलिए देखते हैं, लोधी वंश की बात करते हैं तो दिल्ली लोधी वंश की राजधानी रही है, बिल्कुल सही है। सालो वंश की बात करते हैं, सालो वंश और तुल्लव वंश इनकी बात करते हैं तो विजयनगर साम्राज्य क्या रही है, इनकी राजधानी के रूप में यहाँ पर रहा है। हर्यक वंश की बात करते हैं, हर्यक वंश, हर्यक वंश की बात करते हैं तो राजगृह इनकी राजधानी रही है। पाटलिपुत्र की बात करते हैं तो यह मौर्य साम्राज्य के दौरान उनकी राजधानी हुआ करती थी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका सी ऑप्शन गलत दिया हुआ है। शिशुनाग की बात करते हैं तो शिशुनाग वंश की बात करते हैं तो वैशाली इनकी राजधानी रही है, ये भी आपका सही है। अगर तुक्का लगाओगे तो हर बार यह नहीं है कि डी ऑप्शन ही आपका सही आंसर रहेगा, ठीक है, बीच में आपको सही तरह से आंसर देना है। ग्रुप डी में ना ज्यादातर आपके डीपली क्वेश्चंस कम और जनरली फैक्ट वाले कि किसी राजवंश के संस्थापक कौन रहे हैं, अंतिम शासक कौन रहे हैं, या फिर उसकी राजधानी कौन सी रही है, ये चीजें सबसे ज्यादा आप लोगों से पूछी जाने वाली हैं। चलिए, भारतीय मूल की लीना नायर को किस देश की कंपनी शनेल ने लंदन में अपना सीईओ नियुक्त किया है, यह आपको बताना है। अपॉइंटमेंट के बारे में चलिए आंसर कीजिएगा जल्दी से, क्या अपना आंसर हमारा यहाँ पे रहेगा फटाफट से, यह आपको बताना है। चलिए, किस देश के द्वारा नियुक्त किया गया है? फ्रांस देश के द्वारा, ठीक है, जो कि इन्होंने अपनी कंपनी शनेल के लंदन में सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। और लीना नायर कहाँ से है? भारतीय मूल की है। The next है हमारा कि चाबहार प्रोजेक्ट में निम्नलिखित में से कौन सा देश यहाँ पर शामिल नहीं है? आंसर करेंगे, चाबहार प्रोजेक्ट में निम्न में से कौन सा देश यहाँ पर शामिल नहीं है? अगर आप नोट्स भी ना बना पाओ तो आप लोग पीडीएफ ले लिया किया कीजिए, वहां से अपना रिवीजन कर लीजिएगा। चलिए आंसर करके बताएंगे क्या हो जाएगा हमारा। चाबहार की बात करते हैं तो इनमें से कौन सा देश यहाँ पर शामिल नहीं है बताएंगे। भारत इसमें शामिल है, अफगानिस्तान इसमें शामिल है, इराक और ईरान में से कौन सा देश इसमें शामिल नहीं है? इराक, इराक इसमें शामिल नहीं है। इसमें तीन देश हैं शामिल, भारत, ईरान और अफगानिस्तान। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, इन तीनों देशों ने अपने यहाँ पे व्यापारिक मार्ग को बढ़ावा देने के लिए चाबहार प्रोजेक्ट को यहाँ पर अफगानिस्तान के यहाँ पर बनाया हुआ है, ताकि यह यहाँ के माध्यम से अपने लेन देन को बढ़ा सकें। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे कि भाई इराक जो कि है वह इसका हिस्सा नहीं है। The next है कि डॉक्टर सारगिल किस देश की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर बनी है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा।
यह किस देश की पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर यहाँ पर बनी है? तो क्या हो जाएगा? पाकिस्तान। पाकिस्तान की यह पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर यहाँ पर बनी है। द नेक्स्ट है हमारा कि भाई दावोस शिखर सम्मेलन 2022 की थीम क्या थी, यह आपको बताना है। दावोस शिखर सम्मेलन का जो कि आयोजन यहाँ पर किया गया था, इसकी थीम क्या थी? दावोस के बारे में बताना है कि इस सम्मेलन का जो आयोजन किया गया था the state the state of the world, ठीक है, अभी 2022 में जनवरी में इसका आयोजन किया गया था, जिसमें हमारे भारत की ओर से हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें शामिल रहे थे। तो the state of the world इसकी थीम रही है। क्वेश्चन है कि विश्व में कृत्रिम चंद्रमा तैयार करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? पहले इन्होंने आर्टिफिशियल मून सन को बनाया था, पहले इन्होंने आर्टिफिशियल सन को बनाया था और अब इन्होंने आर्टिफिशियल मून को बनाया है। और यह कौन सा देश है? यह है चीन। ठीक है, यह दूसरा चंदा मामा भी लाने की कोशिश में है, तो यहाँ पे याद रखिएगा क्या हो जाएगा, चीन जो कि है यह हमारा सही आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। मॉरिशस सरकार ने एक बड़े मेट्रो स्टेशन का नाम किस भारतीय क्रांतिकारी के नाम पर रखा है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा, किस भारतीय क्रांतिकारी के नाम पर रखा है यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा कि बाल गंगाधर तिलक के नाम पर, कि सुभाष चंद्र बोस के नाम पर, या महात्मा गांधी, या फिर रविंद्रनाथ टैगोर। तो किसके नाम पर रखा है? महात्मा गांधी, बिल्कुल सही। क्या हो जाएगा? महात्मा गांधी के नाम पर रखा है। अच्छा ये बताओ मॉरिशस की राजधानी क्या है? राजधानी, अगर हम मॉरिशस की राजधानी की बात करें तो मॉरिशस की राजधानी क्या है? आंसर कीजिए, मॉरिशस की राजधानी क्या है यह आपको बताना है। गांधी, महात्मा गांधी, बिल्कुल सही, हमारे देश के राष्ट्रपिता यानी कि महात्मा गांधी जी के नाम पर रखा गया है। बापू, राष्ट्रपिता भी कह सकते हैं, राष्ट्रपिता। क्वेश्चन है यहाँ पे आप लोगों को मुझे बताना है कि मॉरिशस की राजधानी क्या है। मॉरिशस की राजधानी क्या है? आंसर कीजिए। पोर्ट लुइस, बहुत सही, एक आंसर आया है पोर्ट लुइस। पोर्ट लुइस इसकी राजधानी है मॉरिशस की। क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि बुकर प्राइज की शुरुआत किस वर्ष में की गई है। इस पुरस्कार की बात की जाए तो यह है साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है, यह है लिटरेचर के क्षेत्र में दिया जाता है, जो कि इसके अंदर पचास हजार पचास हजार पाउंड की प्राइज मनी उपहार के रूप में दी जाती है। और क्लास को लाइक कर देना। फिर से सर बोल करके गए मैम आप अच्छा नहीं पढ़ा रही हैं, कैसे आप लोग तभी लाइक करते हो जब बेइज्जती हो जाती है। हाँ, क्लास को पहले एक बार लाइक कर दिया करो, सभी बच्चे एक बार क्लास को लाइक कर देंगे फटाफट से, फिर अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं हम लोग जल्दी से। भाई क्लास को लाइक कर दीजिएगा सभी बच्चे एक बार जल्दी से।
फटाफट से भाई क्लास को लाइक कर दीजिएगा। अगर क्लास आपको अच्छी लग रही है तो क्लास को फटाफट से लाइक कर दीजिएगा आप सभी। चलिए आंसर करेंगे। सूरज बहुत अच्छे, लिली आंसर कीजिए, पढ़ाई कीजिए। और चलिए तो बताएंगे कब इसकी शुरुआत की गई है। 1969 में इसकी शुरुआत की गई है बुकर प्राइज की। बुकर प्राइज की बात करते हैं तो हमारे भारत से, अगर हम भारतीय मूल की बात करते हैं तो भारतीय मूल से सबसे पहली बार 1979 में वी एस नायपॉल, वी एस नायपॉल को सबसे पहली बार यह पुरस्कार यहाँ पर दिया गया था, जो कि इंग्लिश में बुक लिखने वाले व्यक्ति को इंग्लिश के साहित्य के लिए दिया जाता है। ठीक है, साथ ही 1981 में दिया गया था सलमान रुश्दी को, सलमान रुश्दी को। ठीक है, ये भारतीय मूल के जरूर रहे हैं, लेकिन जब इन्हें पुरस्कार से सम्मानित किया गया था तब इनके पास भारत की नागरिकता नहीं थी। भारत की नागरिकता वाले व्यक्तियों की बात करते हैं तो उन्नीस सौ सत्तानवे में अरुंधति रॉय को दिया गया था, अरुंधति रॉय को दिया गया था the God of small things के लिए। इसके साथ ही दो हज़ार छह में, 2006 में किरण देसाई को दिया गया था, किरण देसाई को। और 2008 की बात करते हैं तो किसको दिया गया था? 2008 में किसको दिया गया था? अरविंद अडिगा को दिया गया था दी व्हाइट टाइगर के लिए। अरविंद अडिगा को दिया गया था दी व्हाइट टाइगर के लिए। तो इनके बारे में याद रखना, इनके पास भारत की नागरिकता रही है जब इन्हें पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ये भारतीय मूल के रहे हैं लेकिन नागरिकता भारत की नहीं थी। बाकी इसके ऊपर आगे क्वेश्चन करेंगे कि किसको यह लास्ट टाइम दिया गया है। क्लियर है यहाँ पे? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग। द नेक्स्ट आंसर करेंगे आप लोग कि पुष्कर शहर किस नदी के किनारे पर स्थित है, भाई यह आपको बताना है, आंसर कीजिएगा। गीतांजलि को इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया है। हाँ बिल्कुल रहानी बिल्कुल सही है। और लाइक कर दो फटाफट से आप लोग जल्दी से, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है सेशन को, सो सभी बच्चे क्लास को एक बार लाइक कर देंगे भाई फटाफट से। प्रिया, सिया, सूरज, ओके, रोहित, चलिए आंसर कीजिएगा कि पुष्कर शहर किस नदी के किनारे पर स्थित है, यह आपको बताना है। लूनी, चंबल, बनास या फिर पार्वती नदी के किनारे पर स्थित है। आंसर कीजिएगा। यदि हम इसकी बात करते हैं तो भाई किस नदी के किनारे पर यह स्थित है, यह आपको बताना है। बनास, ओके। इसकी हम बात करते हैं तो भाई यह लूनी नदी के किनारे पर स्थित है। इसके साथ ही यहाँ पर, यहाँ पर जो कि यहाँ पर बिला, आ, बिलारा, बिलारा शहर, बिलारा शहर भी इसी नदी के किनारे पर स्थित है। इसके साथ ही बालोतरा, बालोतरा शहर भी लूनी नदी के किनारे पर ही स्थित है। और लूनी नदी राजस्थान की प्रमुख नदी मानी जाती है। बाकी यह एक सीजनल नदी है जो कि रण ऑफ कच्छ में जाकर के समाप्त हो जाती है। रण ऑफ कच्छ में जाकर के यह समाप्त हो जाती है। तो क्या आंसर हो जाएगा? ए ऑप्शन यह हमारा सही आंसर रहेगा।
इन्फिनिटी ब्रिज किस देश में बनाया गया है? इन्फिनिटी ब्रिज जो बनाया गया है यह कुछ इन्फिनिटी के आकार में बनाया गया है। इन्फिनिटी आप लोग साइंस में पढ़ते ही होंगे, कुछ इस तरह का होता है जिसका मतलब होता है कि असीमित, मतलब सीमित नहीं है, लाइक डिजिट चलती जा रही है, है ना, जैसे कि one two three one two three one two three, है ना, यह जो लूप है एक तरह से चलते जा रहा है। सो यह क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट यह हो जाएगा। तो इस तरह का यह क्या होता है, इन्फिनिटी के आकार में यह ब्रिज बनाया गया है। एक बार ही लाइक करना, दो बार लाइक मत करना, थक जाओगे ज्यादा, और नंबर में लाइक करना। चलिए आंसर कीजिएगा फटाफट से भाई, क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा आंसर, कहां पर बनाया गया है? यूनाइटेड अरब अमीरात में यह बनाया गया है, जो कि छह लेन वाला पुल है, छह लेन वाला पुल यह है। ठीक है, तो क्या आंसर हो जाएगा भाई हमारा यहाँ पे, यूनाइटेड अरब अमीरात में यह बनाया गया है। ठीक है, यूनाइटेड अरब अमीरात में यह बनाया गया है। डी ऑप्शन अपना सही आंसर हमारा रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग कि एक तरफ आप लोगों को कुछ खिलाड़ियों के नाम दिए गए हैं और उनके सामने कि वह किस गेम से बिलोंग करते हैं ये आपको दिया गया है। देखो ज्यादातर हो सकता है कि पेपर में आपको ऐसा क्वेश्चन ना मिले, तो भाई मैं पेपर के छपे हुए क्वेश्चन यहाँ पे नहीं करवा रही हूँ, बल्कि मैं आप लोगों को संभावित क्वेश्चंस करा रही हूँ, यानी कि मैं आप लोगों को प्रैक्टिस करा रही हूँ। अब इस क्वेश्चन में क्या होता है कि हमारे चार पॉइंट क्लियर होते हैं, हमें पता चलेगा कि एशले बार्टी कौन से खेल से संबंधित है, हमें लियो कार्टर के बारे में पता चलेगा, हमें मालविका के बारे में, मनीष कौशिक के बारे में पता चलेगा। तो इस तरह के क्वेश्चन से हमारे चार पॉइंट क्लियर होते हैं आपके सामने। चलिए जल्दी से बताएंगे अब यहाँ पे फटाफट से आंसर करके क्या भाई अपना आंसर यहाँ पे हमारा रहेगा। जल्दी से कौन सा यहाँ पर सही तरह से सम्मिलित नहीं है। एशले बार्टी की बात करते हैं भाई, सभी जानते ही हैं कि यह ऑस्ट्रेलिया देश से बिलोंग करती हैं और 25 वर्षीय उम्र में इन्होंने टेनिस से संन्यास ले लिया है। ठीक है, इन्होंने टेनिस से संन्यास ले लिया है और यह किससे बिलोंग करती हैं, टेनिस से बिलोंग करती हैं, ऑस्ट्रेलिया देश की रहने वाली हैं। लियो कार्टर की बात करते हैं तो भाई यह क्रिकेट से ही बिलोंग करते हैं। मालविका बंसोड़ की बात कर लेते हैं, बंसोड़ इनकी बात करते हैं तो यह बैडमिंटन से यहाँ पर बिलोंग करती हैं। और मनीष कौशिक की बात करते हैं तो यह किससे बिलोंग करते हैं, बॉक्सिंग से। ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पर, बॉक्सिंग से बिलोंग करते हैं यह, ना कि यह रेसलिंग से बिलोंग करते हैं। बॉक्सिंग होती है ना, हाथ में पहन करके बॉक्सिंग जो की जाती है, जैसे कि मैरी कॉम है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये वाला इन्होंने हमें गलत दिया हुआ था। ठीक है, रेसलिंग नहीं बल्कि क्या, बॉक्सिंग से बिलोंग करते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग। यहाँ पे हाल ही के कुछ आपके फैक्ट पर आधारित क्वेश्चन है। जनवरी 2022 में निम्नलिखित में से कौन द टेन ट्रिलियन ड्रीम नामक नई पुस्तक के लेखक है, यह आपको बताना है। दी टेन ट्रिलियन ड्रीम, ये जो कि पुस्तक लिखी गई है यह भारत के आगामी विकास के ऊपर लिखी गई है। जैसे कि हम नागरिकों की बात करते हैं, जैसे कि हम लोग हैं नॉर्मल आम नागरिक हैं, तो हमारे कुछ सपने होते हैं कि आने वाले समय में इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी हो जाएगी, इतने शानदार हमारे घर हुआ करेंगे, ऑटोमेटिक गेट हुआ करेगा जो कि हमारी शक्ल देख करके ही एकदम ओपन हो जाएगा। <laughs> जब तक हम आ, मतलब अब क्या होता है, हमें ट्रिन ट्रिन करना पड़ता है या खुटखुट करना पड़ता है। तो आने वाली टेक्नोलॉजी में आपको फोन का यूज नहीं करना पड़ेगा, साक्षात आपको उसके ही दर्शन हो जाएंगे जिससे कि आप बात कर पाएंगे। तो यह कुछ इसी तरह के ड्रीम पर आधारित है जो कि किसने लिखी है, सुभाष चंद्र गर्ग के द्वारा यह लिखी गई है। तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा थर्ड ऑप्शन अपना सही आंसर रहेगा। और याद रखना बुक एंड ऑथर का क्वेश्चन, बुक एंड ऑथर वाला क्वेश्चन आपको अपने ग्रुप डी के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट रखा हुआ मिलेगा। ठीक है, कुछ ऐसे टॉपिक है जिनसे हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में क्वेश्चन आएगा, जैसे कि बुक एंड ऑथर का है और आपका इंडियन आर्ट एंड कल्चर का टॉपिक है। ये कुछ ऐसे टॉपिक हैं, बल्कि मैं तो कहूंगी कि ग्रुप डी का भी आप छोड़िए, जितने भी आपके एग्जाम होते हैं मैक्सिमम सभी में पूछे जाते हैं, मैक्सिमम जो कि ऑब्जेक्टिव एग्जाम रहते हैं। चलिए मीना एशले बार्टी की बात करते हैं तो टेनिस से बिलोंग करती हैं। चलिए आंसर कीजिएगा कि निम्नलिखित में से किस शहर को 2023 के लिए यूनेस्को की विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में नामित किया गया। आप देख रहे हैं यहाँ पे विश्व पुस्तक राजधानी, विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में जो घोषित किया जाता है इसका उद्देश्य होता है कि लोगों को पुस्तक के प्रति जागरूक करना कि भाई जो ज्ञान है वह पुस्तक में है। आजकल आपने देखा है कि हम लोग ई बुक डाउनलोड कर लेते हैं और मैक्सिमम लोग फोन या फिर सिस्टम से ही पढ़ते हैं। बुक का जो महत्व है अब वह अपनी लाइफ में बहुत कम हो गया है कंपेयर टू पहले के। तो लोगों को किताबों के प्रति यहाँ पर जागरूक रखने के लिए यह मना, यह मतलब कि एक जो कि राजधानी के रूप में इसको नामित किया जाता है। और 2023 के लिए अकरा जो कि घाना देश की राजधानी है, अकरा जो कि घाना देश की राजधानी है भाई, इसको यहाँ पर नामित किया गया है। तो क्या आंसर हो जाएगा हमारा, फोर्थ ऑप्शन अपना सही आंसर रहेगा। बाकी यूनेस्को की बात कर लेते हैं। यूनेस्को की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है, पेरिस में है। यह शिक्षा के क्षेत्र में और यह साइंस के क्षेत्र में यानी कि विज्ञान के क्षेत्र में और संस्कृति के क्षेत्र में यह अपना योगदान देता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं हम लोग। बताएंगे आप लोग कि निम्नलिखित में से किसने 2021 के लिए सर्वश्रेष्ठ शिल्प गांव के लिए 2021 का अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार जीता है, यह आपको बताना है। हमारे भारत के किसी राणे कॉन्ग्रेचुलेशन। चलिए आपको चलिए बताएंगे जल्दी से कि हमारे भारत के किस राज्य को आर्ट एंड क्राफ्ट विलेज यानी कि आर्ट और क्राफ्ट को बढ़ावा देने के लिए, उसके ऊपर काम करने के लिए यह पुरस्कार यहाँ पर दिया गया है। और आपको बताना है किसको भाई यहाँ पर दिया गया है, आंसर कीजिएगा।
किसको दिया गया है? बिल्कुल सही, केरल राज्य को। किसको मिला है? केरल राज्य को मिला है और ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। साथ ही जो कि इस बार अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार यहाँ पर दिए गए हैं, ये अलग-अलग कैटेगरी में दिए गए हैं। यदि मास्टर आर्टिसंस की बात की जाए, the master the master artisans artisans की बात की जाए तो इसमें भारत के ही दो व्यक्तियों को दिया गया है, जैसे कि मुबारक मुबारक खत्री को दिया गया है और दूसरे हैं अमित सचदेवा। अमित सचदेवा हैं जिनको की दिया गया है। ठीक है, याद रखिएगा इसी के अंदर द मास्टर आर्टिसंस का जो पुरस्कार है वह है मुबारक खत्री को और अमित सचदेवा को दिया गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। द नेक्स्ट हम लोग कि भाई निम्नलिखित में से कौन पद्म भूषण पुरस्कार विजेता अमेरिका से है, बताएंगे। जो कि अमेरिका से है यह आपको बताना है। इनमें से कौन सा व्यक्ति पद्म भूषण पुरस्कार विजेता है और जो कि अमेरिका देश में रहने वाला है, है भारतीय मूल के लेकिन रहते कहां पर हैं? अमेरिका में रहते हैं। बताएंगे आंसर करके। देखो यदि हम साइरस पूनावाला की बात करते हैं तो इनको पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और यह सीरम इंस्टीट्यूट के भी संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। कहाँ के रहने वाले हैं? यह महाराष्ट्र राज्य के रहने वाले हैं। ठीक है, प्रतिभा राय की बात करते हैं तो इन्हें शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में, शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और यह कहाँ की रहने वाली हैं? यह उड़ीसा राज्य की रहने वाली हैं। ठीक है, सत्यनारायण नडेला की बात करते हैं तो इन्हें व्यवसाय और उद्योग के क्षेत्र में पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया था, जो कि कहाँ पर रहते हैं? अमेरिका में यह रहते हैं। इनके साथ ही याद रखिएगा सुंदर पिचाई, सुंदर पिचाई जो कि गूगल के सीईओ हैं, यह भी अमेरिका में ही रहते हैं, भारतीय मूल के हैं, इनको भी पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। ठीक है, और वशिष्ठ और वशिष्ठ त्रिपाठी की बात करते हैं तो यह किस राज्य से बिलोंग करते हैं? वशिष्ठ त्रिपाठी, वशिष्ठ त्रिपाठी की बात करते हैं तो कहाँ के यह रहने वाले हैं? उत्तर प्रदेश राज्य के, जिन्हें की शिक्षा और जिन्हें की शिक्षा और साहित्य में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और पद्म भूषण पुरस्कार भारत का थर्ड नंबर का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, मतलब कि तीसरे नंबर का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, यह आपको बताना है। आंसर कीजिएगा, किसको भाई नियुक्त किया गया है? अकरा सौ प्रतिशत सही है। ओके, अकरा पीछे गया, आप थोड़ा सा आगे बढ़ के आ जाओ अग्निवीर।
ओल्ड सॉन्ग ब्राइटनेस का कमाल है। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा फटाफट से। Oil and natural gas corporation की यदि हम बात करते हैं तो सबसे पहली महिला जो कि यहाँ की अध्यक्ष बनी है वह कौन है? सबसे पहली महिला जो कि भाई यहाँ की अध्यक्ष बनी है वह कौन है, बताना है आप लोगों को। 1955। ओएनजीसी की बात करते हैं तो 1956 में इसकी स्थापना की गई है और दिल्ली में इसका मुख्यालय है। अलका मित्तल, अलका मित्तल वर्तमान समय में यहाँ की मैनेजिंग डायरेक्टर और चेयरमैन है, जो कि सबसे पहली महिला यहाँ की बन गई है। तो क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन जो कि है यह हमारा सही आंसर अपना रहेगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री एच ई एंटोनियो कोस्टा जनवरी 2022 में फिर से चुने गए हैं? आंसर कीजिएगा। फिर से यह चुने गए हैं। इनकी बात करते हैं तो यह सोशलिस्ट रिपब्लिक, यह सोशलिस्ट, यह सोशल, यह सोशलिस्ट पार्टी से यहाँ पर बिलोंग करते हैं, जो कि 117 सीटों के साथ में यहाँ पर जीते थे। और किस देश के चुने गए हैं? यह पुर्तगाल देश के चुने गए हैं, ठीक है, जो कि 119वें नंबर के प्रधानमंत्री यह बनेंगे। कहाँ के? पुर्तगाल के। बाकी पुर्तगाल की बात कर लेते हैं तो डी सूजा, डी सूजा जो कि हैं वह यहाँ के राष्ट्रपति हैं और लिस्बन यहाँ की, लिस्बन यहाँ की राजधानी है पुर्तगाल देश की, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चलिए फिर हम लोग अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है बताएंगे आप लोग। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस जो कि है भाई यह कब मनाया जाता है यह आपको बताना है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है बताएंगे आप लोग, कब यह मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस की बात करते हैं तो इसकी शुरुआत का जो श्रेय जाता है वह बांग्लादेश को जाता है, ठीक है। इसकी शुरुआत का जो कि श्रेय जाता है वह बांग्लादेश को जाता है। बांग्लादेश के प्रयासों से ही उन्नीस सौ बावन में इसकी शुरुआत की गई थी, जो कि अपनी भाषा के प्रति जागरूक रहने का संदेश देता है लोगों को कि उन्हें अपनी मातृभाषा के प्रति जागरूक रहना चाहिए। जैसे कि कुछ भारतीय हैं वह दूसरे देशों में रहते हैं और शायद ही वह हिंदी भी ठीक से बोल पाएंगे। मैक्सिमम जो कि इंडियंस है वह इंग्लिश ही लैंग्वेज को प्रेफर करते हैं, या फिर हो सकता है जहाँ पे वह मूल रूप से रहते हुए आ रहे हैं बहुत पहले से, तो वहाँ की जनरल भाषा, वहाँ की लोकल भाषा उनको आती हो। तो भाई जो भारतीय हैं उन्हें हिंदी भाषा, जो भी मतलब अपने अपने देश के अकॉर्डिंग अपनी अपनी मूल भाषा है, तो यह एक इंटरनेशनल लेवल पर मनाया जाता है, जो कि हर वर्ष 21 फरवरी को मनाया जाता है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा आंसर?
बी ऑप्शन अपना सही आंसर हमारा रहेगा। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि उपन्यास दी प्रॉमिस हेतु फिक्शन के लिए 2021 का बुकर पुरस्कार किसने जीता, ये आपको बताना है। बुकर पुरस्कार, देखो एक तो होता है बुकर पुरस्कार और एक होता है इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार। कौन सा होता है? एक होता है इंटरनेशनल, इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार, ठीक है, बुकर प्राइज, ठीक है। इसकी जो शुरुआत है वह 2005 में की गई है और ये वाला जो पुरस्कार रहता है वो है कि जो कि नोवेल है, जो साहित्य है, वह किसी भी भाषा में क्यों ना लिखा हुआ हो, बट अगर उसका इंग्लिश वर्जन है तो उसके इंग्लिश वर्जन को दिया जाता है इंटरनेशनल बुकर प्राइज, ठीक है, इंग्लिश को ही दिया जाता है, इंग्लिश में, किसी भी भाषा में नहीं। तो अभी हाल ही में दो हजार दो हजार बाईस में यह गीतांजलि श्री को दिया गया था, जो कि उनकी टॉम ऑफ सैंड उनकी रचना रही है, उसके इंग्लिश वाले वर्जन को दिया गया है, ठीक है। चलिए खैर यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं बुकर पुरस्कार के बारे में। यह अभी 2022 के लिए नहीं दिया गया है, अभी सिर्फ यह 2021 के लिए दिया गया है, जो कि किसको दिया गया है? डेमन गलगुट को दिया गया है। और यह कहाँ के रहने वाले हैं? यह दक्षिण अफ्रीका के रहने वाले हैं। दक्षिण अफ्रीका के कुछ और नागरिकों को भी बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है, बट 1999 के बाद 1999 के बाद यह पहले व्यक्ति बने हैं जिन्हें कि इस बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। 1999 से पहले और भी लेखकों को यह पुरस्कार दिया जा चुका है, ठीक है, याद रखिएगा। और इसके अंदर भी आपका पचास हजार पाउंड में प्राइज मनी दी जाती है, ठीक है, जो कि ब्रिटेन के मैन ग्रुप के द्वारा यह प्राइज मनी दी जाती है। चलिए आंसर कीजिएगा फटाफट से, क्या रहेगा अब हमारा आंसर कि विक्टर बनर्जी को डैश के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। आंसर कीजिएगा, इन्हें किस क्षेत्र में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? हाँ, साउथ अफ्रीका के पहले व्यक्ति नहीं है, ठीक है, 1999 से पहले और भी लोगों को दिया जा चुका है दक्षिण अफ्रीका के, लेकिन 1999 से लेकर के अभी तक नहीं दिया गया था। तो 1999 से लेकर के 2021 में यह पहले व्यक्ति बने हैं। और लाइक कर देना, चलिए चलिए फटाफट से भाई लाइक कर देना जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है। तुम लोग बेइज्जती पे बेइज्जती करा रहे हो आज, सो लाइक कर देना जिन्होंने कि भाई क्लास को लाइक नहीं किया है, एक बार फटाफट से क्लास को लाइक कर देना। क्या आंसर हमारा यहाँ पे अब रहेगा बताएंगे। चलिए कि विक्टर बनर्जी को डैश के क्षेत्र में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया, किस क्षेत्र में इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है यह आपको बताना है। विक्टर बनर्जी को आंसर कीजिएगा, किस क्षेत्र से।
चलिए बताएंगे आंसर करके क्या हो जाएगा। इन्हें कला के क्षेत्र में यदि हम इनकी बात करते हैं तो भाई यह एक अभिनेता है। क्या हो जाएगा? अभिनेता। यह एक अभिनेता है जो कि पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते हैं और इन्होंने बंगाली भाषा में भी काम किया हुआ है, अंग्रेजी में भी।